Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, वीसीआई यानी वेटनरी काउंसिल ऑफ इंडिया, जिसके द्वारा all india quota वेटनरी की Counselling की जाती है, यानी कि V B V S C and A H जो वेटनरी course होता है, अंडर ग्रेजुएट course होता है, उसकी जो Counselling की जाती है उसका शेड्यूल जारी हो चुका है। यानी इस वीसीआई द्वारा 15% all india quota के लिए Counselling करवाई जाती है, 85% state quota अपने स्टेट की Counselling करवाता है। तो वीसीआई के थ्रू जिन कैंडिडेट्स को admission लेना है, यानी कि वेटनरी course के लिए admission लेना है, तो उसका शेड्यूल जारी हो चुका है 15% all india quota के लिए, और ये 22 सितंबर 23 से इसके registration स्टार्ट हैं। तो आइए मैं इसको एक बार पूरा शेड्यूल बता देता हूं इसके बारे में आपको, और इसके जो भी रूल्स हैं first round, second round, mop up round और stray vacancy round के, वो रूल भी यहाँ पर समझा देता हूँ। तो सबसे पहले राउंड वन के लिए registration स्टार्ट होंगे 22 सितंबर से, लास्ट डेट रहेगी 25 सितंबर 23। इसके बाद में चॉइस फिलिंग और लॉकिंग की डेट रहेगी 22 सितंबर से 25 सितंबर 23। इसके बाद में इसका रिजल्ट अनाउंस हो जाएगा 26 सितंबर 23 को। रिपोर्टिंग टाइम रहेगा 27 सितंबर से 30 सितंबर 23 तक। तो ये कंप्लीट first round का शेड्यूल रहेगा। second राउंड के registration, जिन कैंडिडेट्स ने registration नहीं किया है first round में, वो फ्रेश registration कर सकते हैं। उसके लिए थर्ड अक्टूबर से फोर्थ अक्टूबर 23 तक registration की डेट रहेगी, registration और पेमेंट की। उसके बाद चॉइस फिलिंग और लॉकिंग की थर्ड अक्टूबर से फोर्थ अक्टूबर 23 डेट रहेगी। रिजल्ट फाइव अक्टूबर 23 को आ जाएगा। रिपोर्टिंग सिक्स से नाइन अक्टूबर 23 रहेगी। इसके बाद में जो mop up राउंड का शेड्यूल रहेगा वो 10 से लेके 11 को registration रहेगा। जिन्होंने पहले registration नहीं किया है फ्रेश registration कर सकते हैं, और इसमें चॉइस लॉकिंग 10 से 11 तक ही रहेगी, चॉइस फिलिंग और लॉकिंग। रिजल्ट इसका ट्वेल्थ अक्टूबर 23 को आ जाएगा। रिपोर्टिंग 13 से 16 अक्टूबर 23 को रहेगी। इसके बाद stray vacancy round में जो पेमेंट करना है, इसमें फ्रेश registration नहीं होंगे। जिन्होंने mop up राउंड तक registration कर रखा है वही कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल है stray vacancy round के लिए, उनको पेमेंट करना है। General, OBC, EWS category candidate को 50,000 और एससी, एसटी, पीएच कैंडिडेट को 25,000 यहाँ पेमेंट करना है। पेमेंट की जो डेट रहेगी वो 17 से 18 अक्टूबर 23 रहेगी। इसके बाद चॉइस फिलिंग होगा इसमें फ्रेश 17 से 18 अक्टूबर और रिजल्ट आ जाएगा 19 अक्टूबर 23 को, और रिपोर्टिंग 20 से 23 अक्टूबर 23 रहेगी, यानी कि 23 अक्टूबर को वीसीआई की Counselling कंप्लीट हो जाएगी।
अब इसके रूल्स बता देता हूं मैं आपको। पहले stray vacancy round के रूल्स बता देता हूं। तो इसमें स्ट्रे वैकेंसी में कोई फ्रेश registration नहीं होगा। जिन्होंने mop up तक registration करवा रखा है और उनको seat नहीं मिली है, वही कैंडिडेट स्ट्रे के लिए एलिजिबल हैं। इसमें कोई seat अलॉट नहीं हुई है, वो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं। फिफ्टी थाउजेंड और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का इसमें पेमेंट करना है आपको, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। वही कैंडिडेट एलिजिबल हैं जिनको first round, second round और mop up राउंड में कोई seat अलॉट नहीं हुई है, अलॉट भी नहीं हुई है, वही कैंडिडेट। अगर किसी भी एक राउंड में अलॉट होगी तो वो स्ट्रे के लिए एलिजिबल नहीं है। अब आपको हम पूरे रूल्स बता देते हैं राउंड वन के, राउंड टू के और mop up राउंड के और stray vacancy round के। तो राउंड वन का रूल यही है कि जिन कैंडिडेट ने राउंड वन में registration किया है, चॉइस फिलिंग की है, अगर उनको seat अलॉट हो गई है, अगर उनको seat अलॉट हो गई है और उन्होंने ज्वाइन कर लिया है तो वो कैंडिडेट second राउंड में अपग्रेड लगा सकते हैं और second राउंड में फ्रेश चॉइस फिल करके अपनी seat को अपग्रेड करवा सकते हैं। लेकिन जिन कैंडिडेट को राउंड वन में अलॉट हो गई है seat और उसने ज्वाइन नहीं किया है तो उसकी Counselling वहीं एंड हो जाती है, वो आगे पार्टिसिपेट नहीं कर सकता किसी भी राउंड में। तो ये आपको ध्यान रखना है, इसमें फ्री एग्जिट बिल्कुल नहीं है ऑल इंडिया की तरह। अब second राउंड के अंदर, सॉरी first round के अंदर जिन कैंडिडेट को सीट्स नहीं मिली है वो ऑलरेडी second राउंड के लिए एलिजिबल हैं। अब बात करते हैं हम second राउंड की। तो second राउंड में एक तो फ्रेश कैंडिडेट एलिजिबल हैं इसके लिए, वो फ्रेश चॉइस फिल करके अपना seat ले सकते हैं। इसके बाद में वो कैंडिडेट एलिजिबल हैं जिन्होंने second राउंड में अपग्रेडेशन का ऑप्शन दिया है, यानी ज्वाइन कर लिया है और अपग्रेडेशन का ऑप्शन दिया है, तो वो फ्रेश चॉइस फिल करके फिर अपने seat को अपग्रेड करवा सकते हैं। इसके अलावा वो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल नहीं है जिनको first round में seat अलॉट हो गई थी और उन्होंने ज्वाइन नहीं किया, तो वो second राउंड के लिए इसमें एलिजिबल नहीं है। अब जिन कैंडिडेट को second राउंड में भी seat नहीं मिली है वो mop up राउंड के लिए एलिजिबल हैं, उनको दोबारा mop up राउंड में कोई किसी प्रकार का registration करने की आवश्यकता नहीं है। अब जिन कैंडिडेट को, जिसमें फर्स्ट और second राउंड में seat अलॉट हो गई है, seat अलॉट हो गई है, वो mop up राउंड के लिए एलिजिबल नहीं है, वो उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं, चाहे उन्होंने ज्वाइन किया हो या नहीं किया हो, उनको वहां पार्टिसिपेट वो नहीं कर सकते हैं। इसमें वही पार्टिसिपेट कर सकते हैं जिनको फर्स्ट और second राउंड में रजिस्टर्ड किया है लेकिन seat अलॉट नहीं हुई है, वही कैंडिडेट इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब स्ट्रे वैकेंसी के रूल्स मैंने आपको बताई दिए हैं, इसमें कोई फ्रेश registration नहीं होता है, इसमें आपको सिक्योरिटी fees डिपॉजिट करनी पड़ेगी, वो फिफ्टी थाउजेंड और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड कैटेगरी के अकॉर्डिंग। इसमें कोई फ्रेश registration नहीं होगा, चॉइस फिलिंग इसमें फ्रेश होगी। तो ये रूल्स हैं इसमें राउंड वाइज। तो ये वेटनरी Counselling के लिए जिन कैंडिडेट्स को admission लेना है वो समय से अपना registration करवा दें, क्योंकि इसमें समय काफ़ी कम दिया गया है और जल्द ही ये Counselling यानी कि बहुत कम समय में कंप्लीट हो रही है। तो ये जानकारी थी वेटनरी Counselling के बारे में। आप और जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक का लिंक अवेलेबल है, आप बुक डाउनलोड कर सकते हैं, हमारे से संपर्क कर सकते हैं। जैसे ही बुक डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। आप हमारे इसके लिए पेड सर्विस भी ले सकते हैं वेटनरी और ayush के लिए। तो ये जानकारी थी इसके बारे में। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।